नवस्ते सविकों मैं समना थास्दा मैं अभी इंडिया में और वाल्ड का अंदार जो रिशाज कारके दुनिया में घुमके मेरे को पता लगा इसी से पता लग रहा जे अभी दुनिया को आर ये हार स्टेट से लेके इंसान को आगे बाढ़ाना है तो ये जो पुलिस का पसाशन का जो पुलिस पसाशन में जैसे तेरिका हो रहा उसी से पता लग रहा जो जारकन में हो गया आदिवासी होस्टेल में एसे वेवार हो रहा लेकिन पुलिस पसाशन एसे हरकत में एसे जुमिबार हट के काम कर रहा इसी से पता लग रहा जे ये पुलिस शिरिप फांसाल का डिपलमा जैसे होना चाहिए और यह कोई पारमानेट नोकरी न हिह श्काशिए में पुलिस में स्ट। पांस साल डिप्लमा उसका बाद चेंज एक यह तो साध किसी को कानून आता नहीं नहीं , तो कि-शी को किसी जानकरनी कानून भूल घूattend हो ज्याधा दिन नोकरी करके ॏसलिए पुलिस में शिर Catalunya क डिप्लमा जह recurring करके दोसरा नोक्री दिया जाए तो भी इंडिया में और वाल्ड में ये पुलिस का जैसे हरकात हो रहा मेरेक का अपर भी पुलिस लाठी चाज गया था 2021 नवेम्बर का लाष्ट में 31 नवेम्बर को मैं एक सेनावायनी होके मेरा अपर भी लाठी चाज गया था इसका मतलब कानून आता नहीं होगा और कानून को मानता नहीं होगा और उसका अंदार घमंडी आ गया हो मैं तो पुलिस हूँ इसलिए शिरिफ पांस साल के लिए डिपलोमा जेसे पढ़ाय का कॉंप्लीट करने का बाद उसका बाद उसको दोसरा नोकरी में सिलेट किया जाए एसे शिरिफ पुलिस को शिरिफ डिपलोमा है हिसाब से रखना जाए यह मंत्री मंडल से मेरे को बहुत रिक्वेस्ट है यह एसे तरीकाई शिरिफ रखना पड़ेगा हार स्टेट में पुलिस कोई पर्माने नोकरी नहीं है क्योंकि जो IPS, IS ओपिसार बाणने वाला IPS से एक्जाम देने के लिए डिल्ली में उसका उपर भी लाठी चाज किया था पुलिस यह पुलिस का हार स्टेट का रिशाच में मैं देखा हूँ और अनुभव किया हूँ इसलिए मैं यह यूट्रीव माद्वम से मैं समना थस्दा और वाल संताली डवलाप्मेंट प्रोग्राम से मैं भो रहा हूँ नमस्ते सभी को